देखो बच्चों, क्वेश्चन नंबर फोर्थ में कह रहे हैं कि एक ट्रायंगल है जिसमें एक साइड 18 सेंटीमीटर दूसरी 10 सेंटीमीटर है। इसका पेरीमीटर गिवन है 42 सेंटीमीटर। अब इसका एरिया निकाल लो, निकाल सकते हो ना, आसान है। कैसे, हमें पता है पेरीमीटर क्या होता है, sum of all the sides होता है। यहाँ पे एक साइड मुझे 18 पता है, दूसरी साइड 10 पता है, थर्ड साइड सी निकाल सकती हूँ मैं, और पेरीमीटर कितना है 42। ठीक है, मैं क्या करूँगी 42 माइनस ये कितना हो जाएगा 28 इज इक्वल टू सी। ठीक है, तो यहाँ से तुम्हारे पास सी की वैल्यू कितनी आ जाएगी 14 centimetre, this is your C. ठीक, थर्ड साइड अब ये आ गई तुम्हारी 14 सेंटीमीटर। अब क्या करेंगे, जब तीनों साइज है तो हम HERON'S FORMULA लगाएंगे। क्या है, पहले एस निकालेंगे। एस क्या होता है, पेरीमीटर का आधा, perimeter divide by two, semi perimeter भी बोल सकते हो। पेरीमीटर 42 है, डिवाइड बाय 2 तो ये हो जाएगा 21 सेंटीमीटर। ये तो एस आ गया तुम्हारा। ठीक, अब एरिया का फॉर्मूला लगा दो, area is equal to under root S, S minus A, S minus B, S minus C, under root 21, 21 minus 18, 21 minus B कितना है 10, अगेन 21 माइनस सी कितना है तुम्हारा 14। ठीक है, तो देखो अंडर रूट 21 इंटू ये कितना हो जाएगा 3, ये कितना हो जाएगा 11, ये कितना हो जाएगा 6 7। ठीक है, अब देखो बच्चों मैं 21 को क्या लिख सकती हूँ, थ्री सेवन ज़ा ट्वेंटी वन लिख सकती हूँ, है ना। तो देखो यहाँ पे 3 जो है दो दफ़ा आ रहा है, ऐसी 7 जो है वो 2 टाइम्स आ रहा है, तो मैं 7 और 3 को बाहर ले लूँ, स्क्वायर रूट के अंदर क्या रह जाएगा 11, तो ये answer will be 21 root 11 centimetre square. ठीक है, इसको थोड़ा और साफ से लिख लेते हैं। ठीक है, ये काफ़ी मुझे इजी एक्सरसाइज लग रही है, है ना। I hope आप लोगों को भी आसान लग रही हो, पर मैं बहुत आसानी से तुम लोग को ये समझा रही हूँ कि बिल्कुल कहीं कोई कन्फ्यूजन ना हो। ठीक, चलो अब आ जाओ तुम क्वेश्चन नंबर 5 पर।